हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 18 नवंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी जो PDF है वो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय इनोरेल प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, लखनऊ में। अगला है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस वैज्ञानिक ने कपड़े रसायन की बजाय एंजाइम से तैयार करने की एक नई तकनीक खोजी है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा बी, प्रोफेसर ए के पात्रा ने। दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ से आप इसकी PDF ebook डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला है, लोक कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने में किस मंडल को पहला स्थान मिला है? तो ये मिला है बरेली को। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जनजातीय आबादी को शोषण से बचाने के लिए पेसा अधिनियम लागू किया है? तो अभी जो है मध्य प्रदेश ने जो पेसा एक्ट है इसको लागू किया है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ से एक बात याद रखेंगे, जो पेसा एक्ट है, जो पेसा अधिनियम है, ये केवल मध्य प्रदेश में ही लागू लागू नहीं हुआ है, इससे पहले भी कई सारे राज्यों में ये लागू है। जैसे अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश हो गया, राजस्थान है, तेलंगाना है, आंध्र प्रदेश है, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। तो ये जो सारे राज्य हैं इनमें पहले से ही ये लागू है और अभी जो है मध्य प्रदेश ने भी इसको लागू कर दिया है, तो याद रखेंगे यहाँ से। अगला है, Satyajit Ray life time achievement award 2022 से किसे सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा बी, कार्लोस सौरा को। अगला है, राष्ट्रीय प्रेस दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, 16 नवंबर को राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है। अगला है ICC men's T twenty world cup 2022 player of the tournament किसे चुना गया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा ए, सैम करन को। अगला है, उपन्यास हम यहाँ थे के लिए इकतीसवें बिहारी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो इकतीसवां बिहारी पुरस्कार अगर पूछा जाता है तो याद रखेंगे आप ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, मधु कांकरिया को। ठीक है, इकतीसवां। और वहीं अगर आपसे बत्तीसवां पूछा जाए तो याद रखेंगे डॉक्टर माधव हाड़ा को। ठीक है, ये बत्तीसवां और ये इकतीसवां। अगला है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को भारतीय ओलंपिक संघ का एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में चुना गया है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट होगा, उपरोक्त सभी, यानी कि मैरी कॉम, पीवी सिंधु और मीराबाई चानू को।
तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने सौर ऊर्जा नीति 2022 को मंजूरी दी है? तो अभी जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने सौर ऊर्जा नीति 2022 को मंजूरी दे दी है। दोस्तों सौर ऊर्जा जो नीति है इसके तहत क्या जो मेन बातें हैं जो आपको याद रखनी है तो वो यहाँ पे हम देखेंगे। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य कैबिनेट ने नई सौर ऊर्जा नीति को मंजूरी दे दी है। इस नई नीति में गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोतों से बिजली उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दिया गया और अगले पाँच सालों में 22,000 मेगावाट उत्पादन क्षमता हासिल करने का लक्ष्य तय किया गया। ये बात याद रखेंगे, कितना? तो 22,000 मेगावाट। नई सौर ऊर्जा नीति में जो युवा हैं इनको रोजगार की जोड़ने की भी बात की गई है। तो 30,000 युवाओं को रोजगार से भी जोड़ने की बात इसमें कह, कही गई है। और दोस्तों ये जो युवा हैं जिनको रोजगार के तहत जोड़ा जाएगा, इसके तहत 30,000 युवाओं को इनको क्या कहा जाएगा? तो सूर्य मित्र इनको कहा जाएगा। इस बात को याद रखेंगे कि नई सौर ऊर्जा नीति के तहत जो रोजगार दिया जाएगा, तो जो युवाओं को जोड़ा जाएगा रोजगार के तहत उनको क्या कहा जाएगा? तो सूर्य मित्र उनको कहा जाएगा। नीति में अयोध्या शहर को मॉडल सोलर सिटी के रूप में विकसित करने की बात कही गई। याद रखेंगे अयोध्या को मॉडल सोलर सिटी के रूप में। इसके साथ ही प्रदेश के 16 नगर निगमों तथा नोएडा को भी सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। तो याद रखेंगे अयोध्या का नाम कि मॉडल सोलर सिटी के रूप में जो है किसको विकसित किया जाएगा, तो अयोध्या को किया जाएगा। और यहाँ पर ये याद रखेंगे कि सूर्य मित्र जो है इनको कहा जाएगा नई सौर ऊर्जा नीति के तहत जो युवाओं को रोजगार से जोड़ा जाएगा उनको। ठीक, तो ये सारी बातें यहाँ से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश देश में गन्ना उत्पादन में किस स्थान पर है? तो उत्तर प्रदेश जो है ये गन्ना उत्पादन में पहले स्थान पर पहुंच गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका यहाँ पे करेक्ट होगा। दोस्तों चीनी उत्पादन के मामले में जो हमारा उत्तर प्रदेश है इसने महाराष्ट्र को पीछे छोड़ दिया है, यानी अभी तक चीनी उत्पादन के मामले में जो उत्तर प्रदेश है वो दूसरे नंबर पर था और जो महाराष्ट्र है वो पहले नंबर पर था। दोस्तों अभी जो है एक जानकारी दी गई है कि इसके अनुसार तो यूपी के जो गन्ना एवं चीनी विकास मंत्री हैं सुरेश राणा, इनके अनुसार जो है ये जानकारी दी गई है कि 12 मई तक उत्तर प्रदेश में 121 लाख टन चीनी का उत्पादन हो चुका है और यह देश के चीनी उत्पादन का लगभग 45% से अधिक है, जबकि किसी समय चीनी का जो उत्पादन में अग्रणी राज्य था महाराष्ट्र, उसमें अभी तक सिर्फ 60 लाख टन चीनी का उत्पादन हुआ है। महाराष्ट्र में पिछले साल 110 लाख टन चीनी का उत्पादन हुआ था। तो ये चीज़ यहाँ से याद रखेंगे। अगर आपसे पूछा जाता है कि चीनी के उत्पादन में या गन्ने के उत्पादन में जो पहला राज्य है देश में वो कौन सा हो गया है, तो वो हो गया है हमारा उत्तर प्रदेश।
अगला है, राज्य में कहां पर कृषि आधारित एमएसएमई उद्यमी महासम्मेलन 2022 का आयोजन किया गया है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, लखनऊ में। दोस्तों हाल ही में इंडियन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन यानी आईआईए, उद्यान एवं खाद्य संस्करण विभाग एमएसएमई और निर्यात प्रोत्साहन विभाग द्वारा कृषि आधारित एमएसएमई उद्यमी महासम्मेलन का आयोजन लखनऊ में किया गया। इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में अग्रणी आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश के लिए कृषि आधारित एमएसएमई उद्यमी महासम्मेलन के साथ साथ इंडिया फूड एक्सपो का भी आयोजन किया गया। और ये जो इंडिया फूड एक्सपो था इसमें 100 से ज़्यादा प्रदर्शनी और 177 स्टॉल लगाए गए। तो ये चीज़ यहाँ पे याद रखेंगे, अगर आपसे पूछा जाता है कि ये हाल ही में एमएसएमई उद्यमी महासम्मेलन का जो आयोजन है वो प्रदेश में कहाँ पे किया गया, तो याद रखेंगे आप यूपी के लखनऊ में जो है इसका आयोजन किया गया। ठीक, याद रखेंगे एमएसएमई निर्यात प्रोत्साहन विभाग के द्वारा इसका जो है आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व का दूसरा स्टील उत्पादक देश कौन सा बन गया? तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखेंगे। ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा डी, हमारा इंडिया। दोस्तों जो हमारा भारत है ये जापान की जगह कच्चे इस्पात के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक के रूप में उभरा है। ठीक, याद रखेंगे भारत वर्तमान में सबसे बड़ा जो इस्पात उत्पादक देश है वो है चाइना, जिसका विश्व के इस्पात में लगभग कितना उत्पादन है तो सत्तावन प्रतिशत हिस्सेदारी है। भारत सरकार ने पूर्वोदय कार्यक्रम शुरू किया है जिसका उद्देश्य एकीकृत स्टील हब की स्थापना के माध्यम से पूर्वी भारत के विकास में तेजी लाना है। तो ये भी याद रखेंगे, पूर्वोदय कार्यक्रम क्यों शुरू किया गया इंडिया में, तो इसका उद्देश्य है एकीकृत स्टील हब की स्थापना के माध्यम में पूर्वी भारत के विकास में तेजी लाना। तो यहाँ से आपको याद रखना है कि जापान को पीछे छोड़ करके जो इंडिया है ये कच्चे इस्पात के मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश बन गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला astro park cum science city कहाँ विकसित होगी? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, उत्तराखंड में। याद रखेंगे भारत का पहला astro park cum science city. दोस्तों भारत का जो पहला astro park cum science city है ये कहाँ पे विकसित की जाएगी? तो ये जो है उत्तराखंड के हल्द्वानी में विकसित की जाएगी। याद रखेंगे इस पार्क में अंतरिक्ष से जुड़े अध्ययन किए जा सकेंगे। जैसा कि नाम से ही पता है एस्ट्रो पार्क है ये, तो यहाँ पर क्या होगा, तो इसमें अंतरिक्ष से जुड़े अध्ययन किए जाएंगे। यही नहीं, देश विदेश के एस्ट्रोनॉमी में शिक्षा प्राप्त कर रहे शिक्षार्थियों के शिक्षा के विकास के साथ ही क्षेत्र में पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। देवस्थल में स्थापित एशिया की सबसे बड़ी दूरबीन से एस्ट्रो पार्क की कनेक्टिविटी रहेगी। तो ये पॉइंट भी याद रखेंगे, अगर पूछा जाता है कि एशिया की सबसे बड़ी दूरबीन कहाँ पे स्थापित है, तो ये कहाँ पे स्थापित है, ये भी उत्तराखंड में ही स्थापित है।
तो यहाँ से आपको ये पॉइंट भी अब याद रखना है कि भारत का जो पहला एस्ट्रो पार्क है वो कहाँ पे स्थापित किया जाएगा, तो ये उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्थापित किया जाएगा। और इसका काम क्या होगा, तो एस्ट्रो पार्क है, नाम से ही याद रहेगा आपको कि अंतरिक्ष से जुड़े जो भी अध्ययन है वो यहाँ पे किए जा सकेंगे। अगला है, भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष में अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी करेक्ट होगा, मैरी कॉम को। दोस्तों ओलंपिक पदक विजेता जो मैरी कॉम है इनको भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया। दूसरी ओर जो टेबल टेनिस के दिग्गज खिलाड़ी हैं अचंता शरत कमल, इनको जो है इसका उपाध्यक्ष चुना गया है। आईओसी एथलीट आयोग की जिम्मेदारियां ओलंपिक मूवमेंट निर्णय लेने की प्रक्रिया में एथलीट प्रतिनिधित्व को सशक्त बनाता है। तो यहां से आपको याद रखना है कि हाल ही में ओलंपिक पदक जो विजेता है मैरी कॉम, इनको जो है भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। और एथलीट आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया, तो टेबल टेनिस जो खिलाड़ी हैं अचंता शरत कमल, इनको जो है भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग का उपाध्यक्ष बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड फिलोसफी डे कब मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, नवंबर के तीसरे गुरुवार को। दोस्तों जो विश्व दर्शन दिवस है यानी कि वर्ल्ड फिलोसफी डे, ये जो है हर साल नवंबर के तीसरे गुरुवार को मनाया जाता है। इस बार यानी साल 2022 में ये 17 नवंबर को मनाया गया। वर्ल्ड फिलोसफी डे पहली बार 21 नवंबर 2002 को मनाया गया था और इसे ऐसे सभी दार्शनिकों यानी कि फिलोसफर्स के सम्मान में मनाया जाता है जिन्होंने संपूर्ण विश्व को स्वतंत्र विचारों के लिए स्थान उपलब्ध कराया है। फिलोसफर यानी कि दार्शनिक, ठीक है, ये चीज़ याद रखेंगे। तो दार्शनिक के सम्मान में ये जो दिवस है वो मनाया जाता है। 2005 में यूनेस्को के आम सम्मेलन ने घोषणा की कि विश्व दर्शन दिवस जो है ये नवंबर के हर तीसरे गुरुवार को मनाया जाएगा, यानी कि 21 नवंबर 2002 को ये पहली बार मनाया गया। लेकिन जो ये घोषणा है, ये जो घोषणा है कि ये नवंबर के तीसरे गुरुवार को मनाया जाएगा, ये जो है यूनेस्को की ओर से 2005 में की गई थी। ठीक, तो ये चीज़ आप याद रखेंगे। अगला है, हाल ही में किसने डिजिटल शक्ति 4.0 डिजिटल शक्ति 4.0 परियोजना लॉन्च की है? ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट होगा, राष्ट्रीय महिला आयोग ने। दोस्तों राष्ट्रीय महिला आयोग ने 15 नवंबर को साइबर स्पेस में महिलाओं और बालिकाओं को डिजिटल रूप से सशक्त बनाने और कौशल प्रदान करने के लिए एक अखिल भारतीय परियोजना जो है लॉन्च की है। किस नाम से? तो डिजिटल शक्ति अभियान, इसके चौथे चरण की, या आप कह सकते हैं डिजिटल शक्ति अभियान 4.0, ये भी इसको कहा जा सकता है क्योंकि ये चौथा चरण है। इसकी शुरुआत की गई है। देश भर में डिजिटल मोर्चे पर जागरूकता बढ़ाने और महिलाओं की मदद करने के लिए जून 2018 में डिजिटल शक्ति की शुरुआत हुई थी और अभी जो है ये डिजिटल शक्ति अभियान का चौथा चरण शुरू हुआ है। डिजिटल शक्ति 4.0 महिलाओं को डिजिटली रूप से कुशल बनाने और ऑनलाइन किसी भी अवैध अनुचित गतिविधि के खिलाफ खड़े होने के लिए जागरूक बनाने पर केंद्रित है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने इसे साइबर पीस फाउंडेशन और मेटा के सहयोग से लॉन्च किया है। तो यहाँ से आपको याद रखना है कि हाल ही में किसके द्वारा, किस आयोग के द्वारा डिजिटल शक्ति अभियान 4.0 जो है शुरुआत की गई है, तो याद रखेंगे आप राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा। दोस्तों यहाँ से आपको ये क्वेश्चन अच्छे से याद रखना है कि राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान में अध्यक्ष कौन है, वेरी इंपॉर्टेंट है, तो याद रखेंगे आप रेखा शर्मा। रेखा शर्मा ये जो है क्या है, ये अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष हैं ये किसकी, तो राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एन सी डब्ल्यू की ये अध्यक्ष हैं, तो इनका नाम याद रखेंगे रेखा शर्मा। और दोस्तों एक क्वेश्चन और याद रखेंगे, क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है ये मनाया जाता है 8 मार्च को। इस क्वेश्चन को भी आप अच्छे से याद रखें, क्या है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, इसको याद रखेंगे महिला दिवस, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है और ये अंतर्राष्ट्रीय है, इस बात को भी आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस तेलुगु फिल्म सुपरस्टार कृष्णा गारू का निधन हो गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट होगा, घट्टामनेनी कृष्णा, यानी कि कृष्णा गारू के नाम से ये फेमस थे, इस नाम से जो है इनको लोग जानते हैं। वैसे इनका जो वास्तविक नाम है वो ये है घट्टा मेना मनेनी कृष्णा, ठीक है, याद रखेंगे तेलुगु के ये, तेलुगु फिल्म के सुपरस्टार हैं। दोस्तों हाल ही में जो दिग्गज अभिनेता हैं घट्टामनेनी कृष्णा, जो कि कृष्णा गारू के नाम से प्रसिद्ध थे और तेलुगु फिल्म उद्योग में सुपरस्टार के रूप में ये जाने जाते, इनका जो है 15 नवंबर 2022 को हैदराबाद में निधन हो गया 80 साल की एज में। वह तेलुगु फिल्म सुपरस्टार महेश बाबू के पिता थे। उन्होंने फिल्म उद्योग में अपने लंबे करियर के दौरान 350 से अधिक फिल्मों में काम किया। उनकी जो पहली फिल्म है मनसुलू 1965 में ये बनी थी, इसको याद रखेंगे मनसुलू नाम। 2009 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। उन्होंने फिल्म उद्योग में अपने लंबे करियर के दौरान 350 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया था। तो ये जो है फिल्म जगत के दिग्गज अभिनेता थे।
तो इसका इनका नाम जो है आप अच्छे से याद रखेंगे, कृष्णा गारू के नाम से फेमस थे। हालांकि इनका जो नाम है वो क्या, क्या था, तो घट्टामनेनी कृष्णा, ये इनका नाम था। और ये, अ, किस फिल्म के, तो तेलुगु फिल्म के ये जो है सुपरस्टार थे। ठीक है, इस बात को भी याद रखेंगे। और कितने साल की उम्र में निधन हुआ, तो 80 साल की एज में इनका निधन हो गया। इनकी जो पहली फिल्म है वो कौन थी, तो मनसुलू, ये इनकी पहली फिल्म थी जो कि 1965 में बनी थी। और इन्होंने तकरीबन कितनी, तो 350 से अधिक फिल्मों में काम किया है। अगला क्वेश्चन है, मून रॉकेट आर्टेमिस 1 ये किस देश द्वारा लॉन्च किया गया? ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट होगा बी ऑप्शन, अमेरिका के द्वारा। दोस्तों national aeronautics and space administration यानी कि नासा, नासा आप सभी लोग जानते होंगे, ये इसका फुल फॉर्म भी है, याद रखेंगे, national aeronautics and space administration. तो इसने जो है अभी मून मिशन के लिए अब तक का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉन्च किया। यह कदम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी के नए प्रमुख कार्यक्रम आर्टेमिस की शुरुआत का प्रतीक है। 2 घंटे की लॉन्च विंडो के दौरान हुई तकनीकी समस्याओं के बावजूद आर्टेमिस 1 का प्रक्षेपण हुआ है। तो याद रखेंगे, अगर आपसे पूछा जाता है आर्टेमिस 1 ये जो है किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा लॉन्च किया गया, तो याद रखेंगे आप नासा के द्वारा, जो कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है। तो दोस्तों ये थे 18 नवंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। ये रहा कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि वर्ष 2022 का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से किसे सम्मानित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट था, शरद कमल अचंता, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। लेकिन मैं आपसे हर रोज़ कहता हूँ और फिर कहता हूँ कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। ये है आज का क्वेश्चन। हाल ही में जारी क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.